हेलो दोस्तों, मेरा नाम है sumit rathi और आप सभी का स्वागत है इंडिया के लार्जेस्ट ऑनलाइन स्टडी प्लेटफॉर्म जिसका नाम है Unacademy. सो गाइज, आज हम बात करने वाले हैं UAE golden visa. सो क्या है UAE golden visa? GS paper 2 का से रिलेटेड है आपका, ये जीएस पेपर 2 से रिलेटेड है। सो इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं हम कि uae का golden visa बेसिकली क्या है। प्यारे बच्चों यार, कोविड नाइन्टीन की वजह से दुनिया भर के जितने भी देश हैं ना, कोई भी इकॉनमी हो, ठीक है, सब पूरी तरीके से हर्ट हुए हैं, बुरी तरीके से प्रभावित हुए हैं। अलग-अलग देश अलग-अलग रणनीति अपना रहा है, अलग-अलग टैक्टिक्स अपना रहा है उसे बाहर आने के लिए। और इसी एक रणनीति के अंदर में यू, uae का एक golden visa rule भी है, ठीक है, जिसमें वो लॉन्ग टर्म स्टे का ऑप्शन दे रहा है फाइव टू टेन ईयर, ठीक है। इसके अंदर बेसिकली आपको 5 से 10 साल तक एक लॉन्ग टर्म स्टे का जो है प्रोविज़न यहाँ पे मिलता है। बट उसके लिए कुछ कंडीशन है, ऐसे नहीं कि आप और मैं गए और हमें ऐसे ही golden visa दे देगा कि आओ यहाँ रहो, ठीक है। सो हमें नहीं मिलेगा, आम आदमी को नहीं मिलेगा कि जस्ट वैसे जो है आम आदमी जाएगा उनके पास कि भाई चलो ठीक है, हम चाहते हैं uae का golden visa, हम जाना चाहते हैं uae में और हमें 5-10 साल का visa, ऐसे हम लोगों को नहीं मिलेगा। उसके लिए कुछ कंडीशंस हैं और वो कंडीशंस को अगर आप फुलफिल करते हो then only will get that visa. So UAE का ये जो golden visa का रूल है ये क्या है, इसके बारे में हम बात करते हैं प्यारे बच्चों। उससे पहले यार मैं आपको बता दूं दोस्तों, these are the 4 different channels we have on YouTube. So अगर ज्योग्राफी आपकी कोई प्रॉब्लम है, ज्योग्राफी आपको, आपको दिक्कत दे रही है, तो this is the problem, this is the solution of the problem, geography 101। अगर आप जीएस के लिए, यूपीएससी के लिए कोई कोर्स करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे हमने स्टार्ट किया आपके लिए गुरुकुल 2.0। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ दोस्तों, यहाँ पर है हमारा करंट अफेयर, ठीक है, जो करंट अफेयर 101 चैनल पूरा करंट अफेयर के लिए। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर हमने स्टार्ट किया आपके लिए NCERT. So these are the 4 different channels we started for the UPSC CSE। और अगर आप चाहते हैं दोस्तों इन चारों चैनल पे जुड़े रहना, अगर आप चाहते हैं मेरे से जुड़े रहना दोस्तों, तो आपको ये चारों चैनल जो है फटाफट आज ही जाइए और Subscribe कर लीजिए, जल्दी से जाइए। इंडिया के हर बच्चे के पास यार जो यूपीएससी की तैयारी कर रहा है ये चैनल से उसके पास होने चाहिए। उसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ Unacademy ऐप की, तो Unacademy ऐप पर भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। Unacademy ऐप पर अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हो, सो मेरा नाम जो है वो है सुमित कुमार, आप जाइए मुझे वहाँ फॉलो कर लीजिए। क्विज, Special Class और प्लस कोर्स, ये सारी चीज़ें हैं जो आपको मिलेगी। प्यारे बच्चों, प्लस कोर्स जो है वो आपको यहाँ पर मिल रहा है अभी, जो आपको पता होगा गुरुकुल प्लस के नाम से मेरा प्लस कोर्स है, सो वो आपको मिल रहा है। सो मैं आप सभी बच्चों से रिक्वेस्ट करूँगा एक बार जाएँ और फटाफट जाके Subscribe करें दोस्तों Unacademy को by using the code SUMIT10, ताकि गुरुकुल प्लस को आप एक्सेस कर पाएँ। ये 26 तारीख से स्टार्ट हुआ था, ठीक है। कल इसकी फिर से क्लास है, 2 दिन अभी सैटरडे संडे ऑफ था, कोई क्लास थी नहीं, तो अभी कल अपनी इसकी फिर से क्लास होगी। और अभी बहुत ज़्यादा नहीं हुआ है, अगर अभी भी आप ज्वाइन करते हैं by using the code SUMIT10 तो आप सारे के सारी क्लासेस को क्या कर पाओगे, आप एक्सेस कर पाओगे।
जीएस पेपर टू दोस्तों, effect of policies and politics of the developed and developing countries on the India's interest and India's diaspora. So basically it comes under paper two जो मैं बता रहा हूँ आपका यूएसए का golden visa रूल। सो ये प्यारे बच्चों जीएस पेपर टू के अंतर्गत आता है। है क्या, देखो अभी रिसेंटली अभी अभी जो ये यूएस का golden visa रूल है uae का, ठीक है, इसके अंदर में संजय दत्त को आपका क्या मिला है यार, संजय दत्त को ये golden visa जो है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स गवर्नमेंट ने दिया है। अब ये प्रोग्राम क्या है दोस्तों, तो 2019 के अंदर में uae ने एक नया सिस्टम वहाँ पे लेके आए थे for the long term residence visa, ताकि बाहर के लोग आएँ और वहाँ पर लॉन्ग टर्म जो है वो रह सकें, वहाँ पर लॉन्ग टर्म में काम कर सकें, लॉन्ग टर्म में स्टडी कर सकें, है ना, without the need of a national sponsor. उनको नेशनल, उनके देश के स्पॉन्सर यानी कि uae के स्पॉन्सर की आवश्यकता नहीं होगी, है ना। सो ऐसे में अगर आपके पास आप स्टूडेंट्स हैं, आप वर्क करने जा रहे हैं, आप रहने जा रहे हैं, ठीक है, आपका कोई बिजनेस है जिसकी आपके पास हंड्रेड परसेंट ऑनरशिप है बिजनेस की, सो आप जाके uae में रह सकते हैं फॉर द लॉन्ग टर्म। ये लॉन्ग टर्म जब भी मैं बोलता हूँ सर, ये लॉन्ग टर्म क्या है? सो दो golden visa सिस्टम है जो दोस्तों, ये एसेंशियली आपको एक लॉन्ग टर्म रेजिडेंसी प्रोवाइड करता है, वो जो होगी पाँच से लेकर लगभग दस साल तक की होगी, है ना। और ये जो रेजिडेंसी होगी दोस्तों, ये पाँच से दस साल तक जो रेजिडेंसी जो visa दिया जा रहा है, ये कुछ ग्रुप के लोगों को दिया जा रहा है, कुछ कैटेगरी के लोगों को आपको दिया जा रहा है, ठीक है। सो इसमें अगर मैं बात करूँ तो वो लोग कौन-कौन से इन्वेस्टर हैं, उसके अंदर एंटरप्रेन्योर हैं, ठीक है, जो इन्वेस्टर हैं बड़े-बड़े अमाउंट इन्वेस्ट करते हैं उन लोगों को, मतलब मोटी पार्टी, आप समझ रहे हो, मोटी पार्टी, इंटेलिजेंट लोगों को। आप और मेरे को बिना मतलब में जनसंख्या बढ़ाने के लिए नहीं बुला रहे वहाँ पे, है ना। ये लोग किनको बुला रहे हैं, क्रीम लोगों को बुला रहे हैं, जो इन्वेस्टर हैं, मोटा खासा अच्छे खासा पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं, जो एंटरप्रेन्योर है इनका बिजनेस चलता है, कोई भी इंडिविजुअल जिसके अंदर बहुत तगड़ा टैलेंट है, मुझे नहीं लगता संजय दत्त साहब में कौन सा टैलेंट इन्होंने देखा है, ठीक है। सो मेडिकल प्रोफेशनल है, कोई भी मेडिकल प्रोफेशनल है, मेडिकल्स में कुछ जानता है, एंड और भी बहुत सारे लोग जिनके पास कुछ साइंटिफिक और, अ, साइंटिफिक नॉलेज है, है ना, तो उन लोगों को क्या कर रहे हैं, बुला रहे हैं आप। तो बेसिकली आप देख रहे हो they are in attracting the cream. वो दुनिया भर के लोग, दुनिया भर के जितने भी लोग हैं ना, ठीक है, उनमें से वो क्रीम को अपने देश में बुलाना चाहते हैं, इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स को, इन्वेस्टर को, बिजनेसमैन को, वेल्दी पीपल्स को, इन्फ्लुएंशियल लोगों को, ताकि वो आएँ, वहाँ जाएँ, वहाँ रहें, काम करें, और जो ब्रिलियंट माइंड है वो uae की प्रोग्रेस के अंदर में क्या करें, अपना रोल प्ले करें, ठीक है। So that's what they are trying to do. अच्छा, इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है, मैंने आपको बताया दस ईयर का जो ई visa एलिजिबिलिटी है, ठीक है, जो इन्वेस्टर visa रिक्वायरमेंट है उसके लिए क्या चाहिए। पहली बात क्या है दोस्तों, ये कहना है कि डिपॉजिट चाहिए इनको कम से कम एटलीस्ट अरेबियन जो अरब जो दिरहम है, ठीक है, uae का जो दिरहम है, दस मिलियन दिरहम वर्थ का of the public investment, and या फिर क्या है in the form of investment fund और एक कंपनी, है ना, कितना दस मिलियन तक का। ये कह रहे हैं sixty percent of the total investment must not be from the real estate. आपने दस मिलियन की जो इन्वेस्टमेंट की है इस 10 मिलियन की इन्वेस्टमेंट में आपका जो मिनिमम है, टोटल इन्वेस्टमेंट है, इसका कम से कम 60% रियल इस्टेट में नहीं होना चाहिए। आप 10 मिलियन आपने इन्वेस्ट किया uae में, कोई बात नहीं, 40% आप रियल इस्टेट में कर दो, बाकी का आपका क्या नहीं होना चाहिए, बाकी का आपका किसी बिजनेस में होना चाहिए, 60% किसी बिजनेस में होना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हो तो आपको 10 साल का क्या मिल जाएगा, लॉन्ग टर्म स्टे visa मिल जाएगा। कहाँ पर, uae में। The invested amount must not be loan. अच्छा, दूसरी बात ये नहीं है कि विजय माल्या की तरह तुम इंडिया से लोन लेके भाग गए और तुम्हें uae में 10 मिलियन जो है इन्वेस्ट कर दिया और वहाँ पे लॉन्ग टर्म visa ले लिया छः दस साल का, तो ऐसा नहीं है। ये जो अमाउंट है ये लोन अमाउंट नहीं होनी चाहिए दोस्तों, और इस अमाउंट की जो आपने इन्वेस्ट किया है उसकी पूरी ओनरशिप आपके पास होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि 10-12 लोग हैं, आप इकट्ठे करके आपने 10 मिलियन इन्वेस्ट कर दिया, नहीं। ये इन्वेस्टर जो है it must retain the investment for minimum 3 year. देख रहे हो आप, 3 साल के लिए कम से कम आपको इन्वेस्टमेंट जो है uae के अंदर में रखना पड़ेगा। 10 मिलियन का इन्वेस्टमेंट, 10 मिलियन दिरहम का इन्वेस्टमेंट आपको uae में करना पड़ेगा, ठीक है, uae में करना पड़ेगा, और उस इन्वेस्टमेंट को 3 साल के लिए आपको कम से कम रखना पड़ेगा। देखो कितने चालू लोग हैं यार ये, है ना, कितने चालू लोग हैं, मतलब ब्रिलियंट लोगों को भी बुला रहे हैं, यंग माइंड को बुला रहे हैं, उनका पैसा भी मंगवा रहे हैं, ठीक है, और अपनी इकॉनमी को क्या करना चाह रहे हैं, ग्रो। आप और हम ऐसे ही खुश हो रहे थे, है ना, हम ऐसे ही खुश हो रहे थे, मानव प्रताप सिंह, हम ऐसे ही खुश हो रहे थे कि हम भी, हम भी जा सकते हैं, हमें नहीं रखेंगे वहाँ पे, जनसंख्या थोड़ी ना बढ़वानी है इनको वहाँ पे, ये लोग चाहते हैं क्रीम लोग जाए वहाँ पे। This 10 year long visa may be extended to the, uh, extended to include the business party, business partner, providing that each partner contribute the AED 10 million, है ना। अब कह रहे हैं कि कोई बात नहीं, अगर बिजनेस पार्टनर उनको भी ले आओ, लेकिन उनसे भी कहो कि यहाँ पर हमारे यहाँ 10 मिलियन का क्या करें, इन्वेस्टमेंट करें। ये जो लॉन्ग टर्म visa है ना, इसके अंदर आप चिंता मत करो, आप अपने जो है स्पाउस, अपने बेटर हाफ, साथ में अपने बच्चों को भी लेके जा सकते हो, आप अपने कंपनी के एक एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर को और एक एडवाइज़र को, ठीक है, सो इन सबको लेकर आप जा सकते हो और ये visa आपका रिन्यू भी हो जाएगा। ओके, उसके बाद एक 5 ईयर का visa की जो है एलिजिबिलिटी भी है, आप देख लेना, आप जिस कैटेगरी में एलिजिबल हो उस कैटेगरी के अंदर में आप जा सकते हो। दूसरा कह रहा है 5 साल के लिए, तो जो 5 साल के लिए है दोस्तों, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, 5 साल वाले के लिए 5 मिलियन का इन्वेस्टमेंट आपको करना पड़ेगा। And the amount invested in the real estate must not be the loan. और ये 5 मिलियन में आप रियल एस्टेट में इन्वेस्ट कर सकते हो 5 का 5 मिलियन, लेकिन ध्यान रखना अगेन ये कह रहा है कि लोन लेके नहीं कि इधर कभी इंडिया से लोन लेके तुम उधर जाके इन्वेस्ट कर रहे हो, वो नहीं होगा। The property must be retain for at least 3 year. आपने रियल एस्टेट में इन्वेस्ट किया है, कम से कम ये प्रॉपर्टी आपको 3 साल तक रखनी पड़ेगी अपने पास, उसके बाद बेचना वेचना जो करना वो कर लो। उसके बाद कुछ इंडिविजुअल हैं जिनके अंदर कुछ स्पेशल टैलेंट है, जिस कैटेगरी के अंदर में हमारे संजय दत्त साहब को जो है उन्होंने visa दिया है, वो क्या है, इनके अंदर में डॉक्टर हो, कोई रिसर्चर हो, ठीक है, या कोई मेरी तरीके से कोई साइंटिस्ट हो, या आपकी तरीके से कोई इन्वेस्टर या आर्टिस्ट हो, है ना, सो तो उसको आप लेके जा सकते हो। वो आपका uae के अंदर में uae उसको लॉन्ग टर्म visa 5 से लेके 10 साल का वो दे देंगे। 3 These individuals may be granted ten year visa. आपको दस साल का visa मिल जाएगा, लेकिन आपको एक्रेडिशन मिलना, एक्रेडिशन लेना होगा अपने रेस्पेक्टिव देश के उस डिपार्टमेंट और फील्ड से। मतलब अगर आप एक्टर हो तो आपके देश के अंदर में आप होने, अब मैं कह दूँ मैं तो एक्टर हूँ मेरे देश में जाके, ऐसे थोड़ी ना होगा, है ना, तो ये चीज़ नहीं होगी। अच्छा, इस visa के अंदर में जो एक्टर वाला visa है इसके अंदर में प्यारे बच्चों स्पाउस और चिल्ड्रंस भी होंगे, मतलब संजय दत्त अपनी वाइफ और बच्चों को भी लेके जा सकते हैं। उसके अलावा आउटस्टैंडिंग स्टूडेंट्स जो बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्टूडेंट्स हैं जिनके 95% से ऊपर परसेंटेज आई है वो भी जा सकते हैं। यूनिवर्सिटीज़ के अंदर में जिनका बहुत अच्छा स्कोर रहा है वो भी जा सकते हैं, ठीक है। तो आपके भी चांस खुल रहे हैं, वहाँ पे जाके आप भी शिक्षा ले सकते हो। मतलब आपका भी कोई बहुत बड़ा पर्पज़ नहीं, एक तो आप इंटेलिजेंट होगे, ऊपर से वहाँ जाके पढ़ोगे तो वहाँ पे आप फीस भरोगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपको फ्री में पढ़ाएंगे, आपसे फीस लेंगे और आपकी इंटेलिजेंस का फ़ायदा फिर ये वहीं उठवाएंगे dubai के अंदर में, uae के अंदर में वहीं पे फ़ायदा उठवाएंगे। अच्छा, इन सब के पीछे रीज़न क्या है दोस्तों? ये जो कोविड नाइन्टीन हुआ ना, इससे यार बहुत बुरी तरीके से आपके uae की इकॉनमी जो है वो हर्ट हुई है इस पैंडमिक की वजह से, और जो लो प्राइस ऑयल प्राइस है उसके चलते बहुत भयंकर तरीके से यहाँ पर जो है लॉस हुआ है। बहुत सारे लोग जो थे वो uae में काम करते थे, वो काम छोड़ के वापस आ गए हैं uae से। इस move, the move intended to bring them back now and keep the talented peoples with the great minds in the Gulf countries and help the nation buildings. अब ये यही चाहते हैं कि स्कीम के द्वारा ना जो अच्छे लोग हैं, क्रीम लोग हैं, उनको भी वापस लेके आया जाए, ठीक है, और साथ साथ में जो क्रीम लोग नहीं हैं, ठीक है, जो मोटे दिमाग के लोग हैं, उनसे कम से कम इन्वेस्टमेंट करा लिया जाए, है ना, उनके पैसे के बिहाफ पे उनको इन्वेस्टमेंट यहाँ पे लॉन्ग टर्म visa दे दिया जाए। इससे क्या होगा दोस्तों, they are attracting the talented professionals, उनके टैलेंट, टैलेंट्स, जो टैलेंटेड प्रोफेशनल्स हैं जो बहुत सारी अदर अदर एक्टिविटीज़ के अंदर में, ठीक है, उनको ये आप अपने देश में बुला रहे हैं, ठीक है, ये to encourage the innovation, creativity, applied research, ठीक है, and adding the appeal to the career of the UAE in the world brightest mind, है ना। uae दुनिया भर के जो टैलेंटेड लोग उनको दिखा रहे हैं कि भाई you are the brightest mind and आप इधर आके अपना काम करोगे ना तो it will be good for you, ये आपके लिए एक बेटर अपॉर्चुनिटी रहेगी, एक बेटर ऑप्शन रहेगा। अच्छा, इसके लिए भारत के लिए इसका क्या महत्व है दोस्तों? भारत के लिए इसका विशेष महत्व क्या है? देखो, महत्व भी है तो इससे नुकसान भी तो है यार। हम सिर्फ महत्व महत्व देख रहे हैं, हम महत्व क्यों देख रहे हैं ना? Because India के अंदर में ना टैलेंट या जो जनसंख्या, टैलेंट नहीं देख रहे हम, जनसंख्या, इतने लोग हैं ना, अब टैलेंट तो सबके पास कुछ ना कुछ है ना, हम इस चीज़ को कभी पहचान ही नहीं पाते। हमारे देश के अंदर में चीज़ें बस पता नहीं किधर उलझी रहती है। देश कभी जो हमारे टैलेंटेड लोग हैं उनको रिटेन कभी कर ही नहीं पाया। अब ये लोग लालच देंगे, सो लोग वहाँ जाके uae में जाके बस जाएंगे। इंडिया का जो टैलेंटेड आदमी है, जो इंडिया के बिजनेसमैन है, जो प्रोफेशनल हैं, ठीक है, जो यंग माइंड्स है, स्टूडेंट्स है, वो सब कहाँ चले जाएंगे? uae में। अब वो uae में ही रहेंगे, फिर uae से आगे आएंगे क्यों वापस? तो again this is a form of brain drain, आपको पता है ब्रेन ड्रेन होगा। बट यहाँ पर दोस्तों इसका महत्व बताना है मुझे, ठीक है, मैं महत्व बताऊंगा, अदरवाइज ठीक है फिर से मुझे क्रिटिसाइज़ किया जाएगा, सुमित सर ऐसे बोल रहे हैं। सो, इससे क्या होगा, महत्व बताऊंगा। तो ये कह रहा है कि इंडिया के जो प्रोफेशनल्स और बिजनेसमैन हैं उनके लिए एक, एक नई जो है अपॉर्चुनिटी खोल रहा है। अपॉर्चुनिटी दुनिया में के बाहर जाने की ज़रूरत क्या है भाई?
UAE के अंदर में उस रेगिस्तान में जाके अपॉर्चुनिटी खोज रहे हो, उससे तो बेटर इंडिया के अंदर में अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी आपको। साथ ही साथ के अंदर में कह रहे हैं कि जो वहाँ पर इससे इंडिया और UAE का रिलेशन बहुत मजबूत होगा, है ना। हर जगह हम अपने देश के नागरिकों को भेज दें, उनसे मजदूरी कराएं, इससे हमारे और उनके देशों के रिलेशन क्या होंगे, बहुत अच्छे होंगे। It will also facilitate the return of the Indians who wants to resume their work, work after the relaxation of the COVID nineteen related restriction for which India had requested the member of the Gulf Cooperation Council in the early, early 2020। So ये सारी बातें जो है इसके अंदर में दोस्तों बताई जा रही है, भारत के लिए महत्व की बात हुई है। सो, ये था golden visa rule से। बाकी प्यारे बच्चों मैंने आपको बताया ये ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ मे से हमारा बैच है गुरुकुल प्लस, ये लॉन्च हो गया है, ये स्टार्ट हो गया है। सो आप जाइए फटाफट से इसको ज्वाइन कर लीजिए। अभी भी मतलब आप दो तीन, मेरी तो तीन ही दिन क्लासेस हुई हैं, तो आप आराम से दो दिन के अंदर उसको कवर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। रिकॉर्डेड क्लास आपको मिल जाएगा। अगर आप यूपीएससी सीएससी के लिए अपना जीएस का पार्ट स्ट्रॉन्ग करना चाह रहे हैं तो this is the solution, one stop solution for your GS need. ये आपकी नीड के लिए क्या है दोस्तों, this is the one stop solution, ठीक है। यहाँ से आप अपनी सारी चीज़ों को क्या कर सकते हैं, आप प्रॉपर तरीके से उनको कर सकते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों आप मेरे साथ जुड़े रहिए। प्लस और आइकॉनिक मैंने बताया आपको दो प्रकार के कोर्स हम आपको दे रहे हैं। प्लस है एक तरफ, दूसरी तरफ क्या आइकॉनिक प्लस जो है वो आपके ये प्राइस हैं, आपको दिख रहे होंगे। आप जब SUMIT10 कोड लगाओगे तो you will get ten percent off आपको मिलेगा। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जिस भी बच्चे को कोई डाउट है regarding the Unacademy subscription, they can mail me at sumit rathi three at the rate Gmail dot com, या you can ask Unacademy. आपके पास जो सेल्स टीम का कॉल आता है उनको आप बोल दो कि मैं सुमित सर का स्टूडेंट हूँ, I will only use the code SUMIT10। और अगर वो आपको मना करते हैं then you can mail me, आप मुझे बताइए, then don't go with them, ठीक है। अभी भी कुछ बच्चे ऐसे हैं जो, अ, कुछ उल्टा सीधा कोड लगा लेते हैं, ये टेन वो टेन, फिर बाद में मुझे कहते हैं सर ग्रुप में ऐड करो। I will only help you if you use the you code SUMIT10। Okay, now on this note we are ending this session. Thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद। This is my Telegram channel and this is my code, ठीक है। वीडियो पसंद आया लाइक करना है, चैनल को शेयर करना है, वीडियो को शेयर करना है और चैनल को क्या करना है, subscribe. Thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद।